ये कहानी है रामगढ़ शहर की, जहां एक लड़का फुटपाथ पर रहता था। उस लड़के का इस दुनिया में कोई नहीं था, उसका नाम राजू था। राजू सड़क से आती जाती गाड़ियों से पैसा मांगकर अपना पेट भरता था। एक दिन राजू सड़क पर भीख मांग रहा था। तभी उसने देखा कि एक लड़का चॉकलेट खाते हुए जा रहा होता है। तभी राजू का मन भी चॉकलेट खाने का होता है। राजू दुकान पर जाता है। वहां राजू को चॉकलेट डिब्बा दिखाई देता है। राजू डिब्बे पर जैसे ही हाथ रखता है,
तुरंत दुकानदार राजू के हाथ पर मारता है और कहता है, चल पहले पैसे निकल। राजू कहता है, मेरे पास पैसे नहीं है। दुकानदार राजू से कहता है, चल निकाल, यहां से जब तेरे पास पैसे हो जाए तब तू इस दुकान पर आना।
राजू दुकान से उदास होकर चला जाता है। राजू रास्ते से उदास होकर जा ही रहा होता है, तभी अचानक स्पाइडरमैन राजू के सामने आ जाता है।
स्पाइडरमैन राजू से कहता है, तुम मुझे नहीं जानते हो।
राजू स्पाइडरमैन से कहता, मैं आपको नहीं जानता।
स्पाइडरमैन राजू से कहता है, कोई बात नहीं, तुम मुझे नहीं जानते हो। अच्छा तुम ये बताओ कि तुम इतने उदास क्यों हो?
राजू स्पाइडरमैन से कहता है, मुझे चॉकलेट चाहिए।
स्पाइडरमैन राजू से कहता है, ये लो जादुई चॉकलेट, इसे तुम अपने तकिए के नीचे रख लेना।
इतना कहकर स्पाइडरमैन वहां से चला जाता है। राजू उस चॉकलेट को अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाता है। अगली सुबह राजू सोकर उठता है और राजू तकिए को हटाता है। राजू देखता है कि चॉकलेट बहुत सारे हो जाते हैं। राजू थोड़े से चॉकलेट को खा लेता और थोड़े से चॉकलेट को बेच देता। राजू चॉकलेट को बेचते बेचते बहुत अमीर हो जाता है। राजू गरीबों की मदद भी करने लगता है।
स्पाइडरमैन और जादुई चॉकलेट की कहानी आपको कैसे लगी, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।